नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ rajma rice की recipe. ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, काफ़ी झटपट से बन जाते हैं, घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएंगे। इतने बढ़िया राजमा और राइस बताने जा रही हूँ। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं।
तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये 200 ग्राम राजमा ले लिए हैं। इसके अंदर हम डाल देंगे पानी। 2 से 3 पानी से अच्छे से इसे हमें वॉश कर लेना है, यानी कि अच्छे से धो लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह से मैंने 2 से 3 पानी से कर लिया और इसके अंदर पानी फिर से मैंने डाल दिया है। अब इसे ढककर हम पूरी रात तक भिगो के रख देंगे। तो यहाँ पर पूरी रात के बाद आप देख सकते हैं जो हमारे राजमा अच्छे से फूल चुके हैं, अच्छे से भीग चुके हैं। अब हमने गैस के ऊपर कुकर रख दिया है। ये राजमा को डाल देंगे और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 2 ग्लास पानी और थोड़ा सा नमक, यानी कि एक चौथाई चम्मच जितना मैंने नमक डाल दिया है। एक बार इस तरह से मिला लेंगे और कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हम 4 सीटी आने तक पकाएंगे। तो जब तक इसमें सीटी लग रही है हम जीरा राइस की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए 2 कप चावल और इसके भी अंदर हम पानी डाल देंगे और 2 से 3 पानी से इससे भी हम अच्छे से धो लेंगे। पानी से धोने के बाद इसके अंदर फिर से हम पानी डाल देंगे और 10 मिनट तक इसे भिगो के रख देंगे। जब तक वो भीग रहे हैं हम राजमा की ग्रेवी बना लेते हैं। तो कढ़ाई में मैंने 2 चम्मच घी और 1 चम्मच तेल डाल दिया है, आधी चम्मच जीरा, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 1 तेज पत्ता, 6 से 7 साबुत काली मिर्च और 2 से 3 लौंग। इसे हम हल्का सा भून लेंगे। फिर 2 बारीक कटे हुए प्याज डाल दिए, 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। अब इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। एकदम लाल होने तक प्याज को नहीं पकाना है। आधी चम्मच मैंने बीच में अदरक लहसुन की पेस्ट भी डाल दी है। देखिए इस तरह से हल्का सा गुलाबी हो जाए तब तक इसे हमें भूनना है, एकदम लाल नहीं कीजिएगा। अब स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच धनिया का पाउडर और अच्छे से मसालों को हम प्याज के अंदर मिला लेंगे। तो देखिए इस तरह से मिला लिया है मसालों को। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ बेसन। तो ये मैंने 1 चम्मच जितना बेसन डाल दिया है। अच्छे से इसमें और स्वाद आएगा। तो ये अच्छे से मिला लिया है मैंने। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 2 पीसे हुए टमाटर। तो ये टमाटर डालने के बाद फिर से हम इसे मिलाएंगे और 2 मिनट तक पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने 2 मिनट तक अच्छे से इसे मिला लिया है। अब इसे ढककर पकाएंगे ताकि मसाले अंदर तक अच्छे से पक जाए।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इधर चार सीटी भी आ चुकी है और हमारे राजमा जो है अच्छे से पक चुके हैं। देखिए, इस तरह से आप देख सकते हैं अच्छे से पक चुके हैं और यहाँ पर दो मिनट के बाद हमारी जो ये मसाले हैं वो भी अच्छे से पक चुके हैं। तो अब इसके अंदर हम ये पके हुए राजमा डाल देंगे और इसी के साथ जो इसका पानी था वो भी मैंने डाल दिया है। अब अच्छे से इसे हमें मिलाना है। काफ़ी झटपट से बन जाते हैं ये राजमा और खाने में भी काफ़ी मज़ेदार लगते हैं। तो देखिए इस तरह से मिलाने के बाद इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक कप और पानी। राजमा के साथ था वो तो मैंने डाला ही और इसी के साथ ये भी डाल दिया। अच्छे से मिलाकर ढककर इसे हम पकाएँगे पाँच से छः मिनट तक। तो यहाँ पर पाँच से छः मिनट के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हैं। एक बार मिलाकर इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच गरम मसाला। आप किचन किंग मसाला भी डाल सकते हैं, थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे फिर से मिलाकर हम इसे पकने देंगे पाँच मिनट और। तो जब तक ये पक रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर दस मिनट हो चुके हैं चावलों को भिगते हुए और इसका मैंने पानी निकाल लिया है। अब कढ़ाई में हम डालेंगे घी। आप इसे तेल में भी बना सकते हैं, पर घी में स्वाद और भी बढ़िया आता है। तो मैंने दो चम्मच जितना डाल दिया है। एक चम्मच मैंने जीरा डाला है, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन मैंने लौंग डाल दिए, पाँच से छः साबुत काली मिर्च और दो छोटी वाली जो हरी इलायची आती है ना वो। अब इसे हम हल्का सा भून लेंगे, ज़्यादा नहीं। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ तीन कप पानी, दो कप चावल में तीन कप पानी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने डाल दिया पानी। अब इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब ये पानी को हमें उबालना है, तो जल्दी उबालने के लिए इसे मैंने ढक दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी जो है उबल चुका है बढ़िया से। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हमारे भिगे हुए चावल। चावल आप कोई भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर बासमती लिए हैं। बासमती से बहुत ही बढ़िया दिखने में भी लगता है और खाने में भी मज़ा आता है। अब इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसी तरह से इसे हमें खुला पकाना है जब तक इसका जो पानी है वो सूख नहीं जाता। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इसका पानी हल्का ही रह चुका है। इस तरह से बिल्कुल हल्का रह जाए ना तो आंच को हमें धीमे कर लेनी है और इसे ढककर हमें पाँच मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो चुके हैं और ये चावल देखिए कितने बढ़िया खिले खिले बने हैं, काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे धनिया के पत्ते और मैंने गैस को बंद कर ही लिया है। ये बात ध्यान रखिएगा, जब भी आप चावल बनाते हैं तो गैस को बंद करने के बाद भी आप इसे ढककर पाँच मिनट तक रख दें ताकि अंदर तक अच्छे से फ्लेवर चले जाएँ। तो इसे भी मैंने रख दिया था।
तो लीजिए तैयार है एकदम मज़ेदार वाले ये rajma rice. आपने देखा ही बहुत ही आसान है बनाना, तो इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन बताइए कि आपको मेरी recipe कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू recipe के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.